हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारी हीट्यूब चैनल पर तो गाइस आज की थोड़ो में हम आपको उताने वाले हैं मोबाइल फोन के सीम कार्ड नोट सोविंग अगर आपके फोन में सीम कार्ड सो नहीं कर रहा है नहीं दिखा रहा है सीम कार्ड तो कैसे आप इस प्रॉलम को सही कर सकते हैं तो गाइस अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो गाइस देखिए आपको करना किया सबसे पहले तो आपको मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है जैसे आप मोबाइल के सेटिंग्स में जाएंगे तो सीम कार्ड एंड मोबाइल डेटा नाम की सेटिंग्स मिल जाएगी कोई भी फोन हो आपका तो आपको इस सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है जैसे क्लिक करेंगे अगर देखिए मेरे phone में siem card तो पकड़ा हुआ है अगर आप your phone मेंproblem cambốc होगा, तो यहाँ पर highlight नहीं होगा इस clash तो फिर आपको सबसे पहले करना क्या है आपको चेक करना है कि आपने से loat मैं siem card को लगया है जिसमें siem डाल कर आप your phone में खोशते हैं उसे एक बार आप निकालिए निकालकर अच्छे तरीके से SIM card को साप कीजिए साप करने के बाद सही तरीके से आप अपने mobile में लगाईए SIM card को और सही तरीके से आप लगा देंगे तो यहाँ पर सो करेगा अगर साब करने के बाद भी यहाँ पर सो नहीं कर रहा है तो आपको यहाँ पर चेक करना है अगर यहाँ पर इस पर क्लिक हो रहा है सीम ओन और सीम टू पर तो इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर चेक कर लेना है कि यहां से कहीं तो बंद नहीं नहीं अगर यहां पर disable होगा इस परकार का बंद रहेगा देखिए मैं आपको दिखाता हूँ इस परकार का देखिए तो यहां पर not enable मतलब कि यह चालू नहीं है हमारे phone से भंद है उपर देखिए एक sim का network चला गया है तो आपको यहां पर आकर sim card in mobile data वरी setting में आकर जो sim में इस परकार की problem आ रहे है उस sim पर click करके यहां से उसे चालू कर देना है enable कर देना है तो देखिए मैं यहां पर चालू कर रहा हूँ चालू हमने कर दिया अब आपको भायकाना है बायकाने के बाद देखिए इस परकार आपको चेक कर लेना है अब यहां पर आपको चेक करना है इस setting को use internet during calls on secondary data sim अगर आप internet चल रहे समय फोन लगाते हैं इंटरनेट बंद हो जाता है तो आप इसे यहां से चालू कर सकते हैं और देखिए अगर यहां पर इस परकार की problem सही नहीं हो रही है यहां पर show नहीं कर रहा है तो अपने mobile को एक बार restart या reboot कर लेना है अपने mobile के power button को प्रेस करके रखेंगे दबा के रखेंगे तो यहां पर restart या reboot को option मिल देगा इस पर क्लिक करना है और ध्यान रहे गाईस आपको सही तरीके सीम अगर लगा रहेंगे साफ करके लगाएंगे तो यहां पर restart करने बाद आपके सीम पर mobile में सीम कार्ड यहां पर show कर देगा उपर देखिए आपर network show करे या न करे no service वाले problem आसकते लेकिन यहां पर सीम कार्ड आपका show हो रहा है तो आप जान जाएए कि आपके mobile में सीम कार्ड पकड़ा हुआ है show कर रहा है लेकिन open network नहीं आ रहा है लेकिन अगर यहां पर भी show नहीं कर रहा है तो आप जान जाएए कि सही तरीके से आपने लगाया नहीं है अब उसे साब करके लगा दीजिए या फिर आप उसी सीम कार्ड में लगा कर चेक कीजीए दूसरे मुआल में show कर रहा है कि नहीं पकड़ रहा है कि नहीं अगर पकड़े तो सही है नहीं पकड़े तो आप दुकान पे जाकर चेक करवा सकते हैं नमबर को पता करवा सकते हैं कि चालू है बंद नहीं हो गया है और गाईस अगर दूसरे फोन में पकड़ रहा है तो आप इसी फोन में लगा देना सही तरीके से तो सो कर लेगा तो गाईस आज के दो बस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थेंक्यू